हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. जैसा कि बच्चे बार बार कमेंट करके मांग रहे थे सर aquaculture पढ़ा दीजिए, अभी हम बोर्ड पे नहीं पढ़ा पा रहे हैं क्योंकि एग्जाम ऑलरेडी बच्चों का चालू हो चुका है और नोट्स उनको चाहिए और टॉपिक समझना भी है, तो हमने सोचा क्यों नहीं इसको नोट्स पढ़ा हुआ था तो हम एक्सप्लेन कर दें। चलिए हम टॉपिक पर डिस्कस करते हैं aquaculture, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। aquaculture है क्या? जो एक्वेटिक एनिमल होते हैं इनको ही पालना एक aquaculture का मेथड कहलाता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं इस पे कॉमर्शियल लेवल पे, देखो पालने की बात तो अलग होती है, लेकिन अगर हम किसी भी एनिमल को पाल रहे हैं जो कि एक्वेटिक है और पर्पस है हमारा कमर्शियल बिजनेस के पर्पस से, I mean commercial level से अगर पाला जा रहा है एक्वेटिक एनिमल को, तो ये कहलाएगा aquaculture. Clear? In India fish culture and prawn culture. देखो ये ध्यान दीजिएगा, फिश culture हम पढ़ा चुके हैं पीसी culture में, तो in India fish culture and prawn culture are generally considered as aquaculture. इसको हम aquaculture के अंतर्गत रखते हैं। अब अगर हम बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो नेक्स्ट पॉइंट मेरा क्या है कि Prawn culture. Prawn culture अब पर्टिकुलर हम देखो aquaculture में किसको पढ़ेंगे, Prawn culture को पढ़ेंगे। Prawn culture है क्या, अगर हम बात करें यहाँ पे Prawn culture इन इंडिया, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे in India most, in India most important herbaceous nutri, nutritive habitat is prawn. यानी ये कैसे नेचर के होते हैं, न्यूट्रिटिव होते हैं, बहुत ज़्यादा पोषक तत्वों से भरे होते हैं और हर्बेसियस होते हैं, <clears throat> मतलब ये एल्गा वेल्गा को खाते हैं ज़्यादातर। Prawn is the member of phylum Arthropoda. यहाँ पे ध्यान दीजिएगा बेटा कि ये जो प्राण है पर्टिकुलर इसकी बात की गई है फाइलम आर्थ्रोपोडा की है। आर्थ्रोपोडा का मतलब यहाँ पे अगर हम प्राण को एक डायग्राम के रूप में देखें तो कुछ इस ढंग से ये प्राण दिखलाई देता है, ऐसे करके यूँ, और ये वाली पार्ट पूरा पूरा यहाँ से, फिर इसके बाद ऐसे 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 सिगमेंटेड इनकी बॉडी होती है, यहाँ नीचे की तक आ जाएँगे, फिर यहाँ से इनके एंटीनी वाले पार्ट्स होते हैं, फिर इधर इधर ऐसे ऐसे अगर हम बना दें तो इनके लेग्स होते हैं। जो इनकी लेग्स होते हैं वो इनके सारे बॉडी के सिगमेंटेड से जुड़े हुए होते हैं, और यहाँ पे लेग्स के नंबर ज़्यादा होते हैं, इसलिए इनको आर्थ्रोपोडा में रखा गया। Which found in both fresh water and marine water. यहाँ ध्यान दीजिएगा कि ये कहाँ पाए जाते हैं, फ्रेश वाटर और मैराइन वाटर दोनों में पाए जाते हैं। The prawn culture mostly appear in Kerala, Maharashtra. देखिए ये ध्यान दीजिएगा कि केरला और महाराष्ट्र के एरिया में जो कोस्टल एरिया होते हैं, या आप चले जाएँगे जो समुद्र के किनारे वाले एरिया पे, तो वहाँ पे इनकी ज़्यादातर पैदावार देखी जाती है। फिर अगर हम बात करें 90.4% prawn cultured by Maharashtra of total India, यानी भारत में अगर ज़्यादातर देखा जाए तो महाराष्ट्र में इसका पैदावार पाया जाता है। There are member of species of prawn cultured by prawn culture industries.
और ये ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे जो बात हो रही है इसको आप कहीं से पढ़ लीजिएगा, अगर कहेंगे तो हम इसके कुछ स्पीसीज के दे देंगे नेम। तो Prawn culture जो है किया तो जाता है, लेकिन इंडस्ट्रीज़ में बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के भी प्राण को पाला जाता है। ये नहीं कि सिर्फ हम एक ठो प्राण ले लिए उसी को पाल के अपना काम चला लें। इसमें साइज़ और न्यूट्रिशियस मटेरियल के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन से प्राण को पाला जाए। Then हम बात करते हैं यहाँ पे ये culture of prawn. Culture of prawn में क्या है कि फ्रेश वाटर प्राण अगर हमको देखना है जो चारों तरफ मिल रहा है तो ये कैसे है, fresh water prawn mainly found in river, pond and field. Fresh water का मतलब हो गया जो हम लोगों के आसपास जल मिलते हैं वो फ्रेश वाटर कहे जाते हैं, जैसे नदियों के, तालाब के और पोखर में ये सब देखते हैं तो वहाँ पे झींगे छोटे-छोटे आपको दिखलाई देते होंगे, मार्केट में भी आप पाए होंगे। तो ये कमर्शियल पर्पज से यहाँ पे भी देखा जाता है फ्रेश वाटर प्राण को कैसे पाला जाए। For culturing of fresh water prawn following steps are involve. यहाँ पे ये बातें ध्यान दीजिएगा कि इसको पालने के लिए बहुत सारे स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। ऐसा नहीं कि हमने एक गड्ढा खना और उसमें डाल दिया और आसानी से हम निकालते गए बेचते गए। बिजनेस पर्पज से करना है तो उसमें कुछ स्टेप्स को फॉलो करना ही पड़ेगा। जैसे फर्स्ट पे आपका आता है collection of fresh water prawn. जैसे अब हमको क्या करना है कि पहले तो हम फ्रेश वाटर प्राण को कलेक्ट करेंगे, इनका सीड लाएँगे, तब तो हम इनको अच्छे से पैदा कर सकते हैं। फसल नहीं है, हम मानते हैं फसल नहीं है, लेकिन इनके जो छोटे-छोटे बच्चे होंगे उनको ला के पहले अच्छी वैरायटी के बच्चों को हम पालेंगे जो न्यूट्रिशियस हों और जल्दी से नंबर में बढ़ें और साइज में ग्रोथ करें, उनको पालेंगे ना कि कोई भी प्राण ला के पाल सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। कमर्शियल लेवल पे हम एक अच्छी वैरायटी का कलेक्शन करेंगे फ्रेश वाटर प्राण का। Then क्या करेंगे, मेटिंग एंड फर्टिलाइजेशन। अब इनमें हम इनको रखने के बाद मेटिंग और फर्टिलाइजेशन इनका कराएँगे। Then इनमें क्या होगा, हैचिंग ऑफ एग, इनके अंडे से बच्चे निकलेंगे, हैचिंग होगा। फिर मोल्टिंग होगा, यानी इसके ऊपर जो खोल वोल होता है वो हटेगा। मेटामॉर्फोसिस, अब यानी इसके कुछ अंग झड़ेंगे और कुछ बनेंगे। तो ये स्टेजेस हमको यहाँ पे फॉलो करने हैं। चलते हैं हम आगे देखेंगे बेटा। जब हम आगे स्टेप्स पे आते हैं, इसके पहले हम आपको ये दिखाना चाहेंगे, यहाँ पे आप देख लीजिए, ये है प्राण का एक डायग्राम। देखिए प्राण का अगर हम डायग्राम देखें तो यहाँ से कुछ पार्ट को यहाँ डिवाइड कर दिया गया है। ये वाले पार्ट को हम यहाँ से अगर अलग कर लें, चलिए यहाँ पे हम दिखाते हैं आप लोगों को ये वाली भाग, ये अब देखिए इसके कुछ ऐसे पार्ट्स हैं यहाँ से अलग हो चुके हैं। ठीक, इधर जो हेड वाला पार्ट है जहाँ पे आई दिखलाई दे रहा है, ये सिफेलोथोरेक्स वाला होता है, जबकि इसके पीछे जितना हम यहाँ से यहाँ तक का बॉडी पार्ट देख रहे हैं, ये क्या होता है, एब्डोमेन वाला रीजन होता है। सिफेलोथोरेक्स का जो पार्ट होता है वो कवर होता है एक हार्ड मैटर जो होता है, हार्ड मैटर होता है, जिसको कैरापेस बोला जाता है, ये प्रोटीन का बना होता है, क्रेटिन प्रोटीन का। यहीं पे इनके चिलेट लेग्स पाए जाते हैं। ये ध्यान दीजिएगा, एक चिलेट लेग्स और ये दूसरा चिलेट लेग्स, ये एक फोर्सेप की तरह होता है। यहाँ पे देख देख रहे हैं ये वाला ये वाला पोर्शन फोर्सेप की तरह है, एक यहाँ पे एक ये वाला पोर्शन देखिए, जिससे क्या करते हैं, किसी भी प्लांट को या एनिमल को पकड़ के आसानी से चीड़ फाड़ देते हैं, पकड़ने का काम और फाड़ने का काम करते हैं। ये इनका फीलर या एंटीनी होता है, जिससे इन्हें पानी में क्या सेंसेशन हो रहा है वो देखने को मिलता है। इनका रोस्टम जो होता है इनको तैरने में आसानी प्रदान करता है, जिससे तेज़ी से भाग सकते हैं। कंपाउंड आई पाया जाता है, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा होगा कंपाउंड आई का स्ट्रक्चर। और ये वाली जो रीजन होती है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये टेल्सन है जो मदद करता है इनको जंप करने में, लेकिन सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होता है यूरोपोड्स। जैसे चप्पू होता है नौका खेने वाला, वैसे ये चप्पू की भांति होता है, लेकिन ये तेज़ी से फ्लिप करके जंप करने में इनको मदद करता है, जिससे ये जंप कर करके आगे भागते रहते हैं। बाकी तो एब्डामिनल जो होते हैं लेग्स, उसको प्लियोपोड्स बोला जाता है, ये आप लोग देख ही रहे हैं। एब्डामिन में ये सेगमेंट्स होते हैं, जो सेगमेंट इनके पूरे, ये कह सकते हैं एब्डामिनल का मतलब इनके पेट वाले पोर्शन, जहाँ से ये खाना पीना जहाँ रखे रहते हैं वो वाली रीजन। ये वाली पोर्शन कैरापेस, कैरापेस यहाँ पे लिखा है, ये सिफेलोथोरेक्स वाला रीजन, ठीक है। तो चलते हैं हम आगे की तरफ। आगे जो हमारा टॉपिक है वो हम देखेंगे बेटा, क्योंकि हमने जब वो पढ़ा तो हम हेडिंग वाइज चलेंगे, वन बाय वन हम आपको सारे मैटर दिखा रहे हैं, तो आप लोग कंफ्यूजन में ना रहिएगा, सब कुछ पॉइंट से ही मिलेगा। जैसे उसमें पहली पॉइंट क्या थी, collection of fresh water prawn. तो हम collection of fresh water prawn जब देखेंगे, the healthy large size fresh water prawn collected from pond, river and field, यानी चाहे पॉन्ड से, रिवर से या फील्ड से हम अच्छे जो फ्रेश वाटर प्रान होंगे उनको कलेक्ट करेंगे। Such collected fresh water prawn transported to tank, और इनको हम टैंक में ट्रांसपोर्ट कर देंगे, ले जाएँगे, ट्रांसफर करेंगे। एंड then plastic bag, और इसके बाद इसको प्लास्टिक बैग में हम रखेंगे विथ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन उसमें डिजॉल्व रहेगा जैसे जिसमें हम रखेंगे। And it transported from field to industry, और यहाँ से इस फील्ड एरिया से हम इसको इंडस्ट्री में आगे बढ़ाएँगे। तो ये हमारी पॉइंट जो थी पहली, आप लोगों को समझ में आ गई होगी बच्चा यहाँ पे कि कलेक्शन करना था हमको, कहाँ से हमने कलेक्ट किया, इनको कलेक्शन की बात थी, अगर हमने कलेक्ट किया तो पॉन्ड से किया, रिवर से किया और फील्ड से किया। Then इनको हम क्या करेंगे, प्लास्टिक बैग में भरेंगे, ऑक्सीजन उसमें ऑलरेडी रखेंगे और हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे इंडस्ट्री में, क्योंकि इंडस्ट्रियल पर्पज़ से हमको कमर्शियल लेवल पे ध्यान देना है। Then अगर हम दूसरी हेडिंग बात करें, दूसरी पॉइंट क्या है, मेटिंग एंड फर्टिलाइजेशन, क्योंकि भाई इनकी वैरायटी हमको बढ़ानी भी तो है।
अब हम इसके लिए क्या करेंगे, for the purpose of fertilization a pair of prawn, यानी अब हमको यहाँ पे ध्यान देना है बेटा कि जब हमको फर्टिलाइजेशन के लिए इनको ले जाना है तो हम ध्यान देंगे कि a pair of prawn, male and female, ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा कि जब तक मेल और फीमेल दोनों नहीं रहेंगे तो कोई फ़ायदा तो है नहीं। जब हमको मेल और फीमेल दोनों मिलेगा तब तो हम फर्टिलाइजेशन कराएँगे। Should be kept in a aquarium, जहाँ पे इसको हमें पालना है एक्वेरियम, एक्वेटिक रीजन में हम रखेंगे मेल और फीमेल दोनों को। विच हैव 60 लीटर, जहाँ पे 60 लीटर वाटर कैपेसिटी होगी। After some time female fertilize, यानी कुछ समय बाद फीमेल क्या होगी, फर्टिलाइज हो जाएगी। एंड फर्टिलाइज्ड फीमेल, ये जो फीमेल है मेल को नहीं, फर्टिलाइज फीमेल ले एग, मेल तो एग नहीं देगा, अंडा कौन देता है, फीमेल ही देगी। तो कुछ समय बाद ये फीमेल क्या होती है, अंडे देने के लिए तैयार हो जाती है। अब जब अंडे वो देगी तो अगले हम पॉइंट पे आएँगे हैचिंग, क्योंकि अंडा दे दिया गया तो वो टूटना भी चाहिए, उसमें से बच्चे भी तो आने चाहिए। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है बेटा हैचिंग का। हैचिंग में क्या है कि for the development of egg proper condition required. ऐसा नहीं कि जहाँ मन तहाँ हम रख दिए उसको और यहाँ से हमने एग प्राप्त कर लिया। हमको प्रॉपर कंडीशन इनके लिए चाहिए जिसमें एग का अच्छे से डेवलपमेंट भी हो सके, जिससे अच्छे हमको सीड मिल सके। Maximum sea water with fresh water is more suitable for egg development. यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मैक्सिमम सी वाटर, ज़्यादातर उसमें हम क्या रखते हैं, सी वाटर थोड़ा ज़्यादा बढ़ा देंगे with fresh water, fresh water के साथ साथ सी वाटर भी रखेंगे। तब क्या होगा, मोर सूटेबल होता है। ये जो इन्वायरमेंट हम बना रहे हैं ज़्यादातर सी वाटर और थोड़ा सा फ्रेश वाटर डाल के हम एक इन्वायरमेंट तैयार कर रहे हैं जिसमें एग का डेवलपमेंट अच्छा हो जाता है। And then, and then some amount of sea water, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि कुछ पॉइंटेड आप लोग, पॉइंट आप नोट करिएगा, sea water again added as a result, यहाँ से पॉइंट नोट करिए, for the egg development and then, उसके बाद, उसके बाद ये पॉइंट ध्यान दीजिएगा बेटा कि पहले हमने क्या किया था, पहले वाले पॉइंट में हमने बताया कि हम ज़्यादातर ले लेते हैं सी वाटर और फ्रेश वाटर का अमाउंट थोड़ा रखते हैं जिससे एग का डेवलपमेंट अच्छा हो जाए। Then हम क्या करते हैं, some amount of sea water, यानी कुछ अमाउंट में सी वाटर लेते हैं, अगेन एडेड और अगेन उसमें डालते हैं और रिजल्ट क्या होता है, एग हैच्ड, और अंडा क्या होता है, हैच्ड हो जाता है, यानी टूट जाता है धीरे से। फिर आफ्टर हैचिंग, ये हैचिंग के बाद एग जो है ये लार्वा आर प्रोड्यूस्ड, एग से लार्वा क्या होता है, प्रोड्यूस्ड हो जाता है। एट दिस टाइम, अब इस समय क्या होता है, the temperature of water maintain about, उस पानी का तापमान हमको नोट करना होता है कि कितना है, वो रहना चाहिए 24 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड। यहाँ ध्यान दीजिएगा, जो एक्चुअल इन्वायरमेंट होना चाहिए हम लोगों के लिए और अच्छे ग्रोथ के लिए, प्लांट के भी ग्रोथ के लिए 26 डिग्री सेल्सियस या सेंटीग्रेड बोला जाता है ना, तापमान होना चाहिए। तो ये टेम्परेचर बहुत ज़रूरी होता है किसी भी एनिमल के ग्रोथ के लिए, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, दोनों के ग्रोथ के लिए। And pH should be seven to eight. और यहाँ पे पर्टिकुलर इस अंडे के हैच और अच्छे प्रोडक्शन के लिए पीएच जो है वो सेवन टू एट होना चाहिए। चलिए अब हम बात करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट जो हमारी है मोल्टिंग एंड मेटामार्फोसिस। अगर हमको मोल्टिंग और मेटामार्फोसिस देखना है तो मोल्टिंग और मेटामार्फोसिस क्या है बेटा, इसको हम जरा देख लें। हेडिंग वहां पे हमने दिखा दिया, उसी हेडिंग के अंतर्गत चलेंगे। न्यूली हैच्ड लार्वा, जो अभी अंडे से निकले हैं hatched larva transfer in maximum sea water. ज़्यादातर जहां सी वाटर होगी, भरी रहेगी हमारी टैंक में, उसमें इसको हम ट्रांसफर कर देंगे। Mixed with fresh water tank, यानी समुद्री पानी उसमें ज़्यादा होगा और फ्रेश वाटर कम होगा, उस टैंक में हम क्या करेंगे, इन लार्वा को ट्रांसफर कर देंगे tank. Then the larva get proper nutrient. और क्या होगा कि उसके बाद यहाँ पे हम इनको क्या करेंगे, प्रॉपर न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करेंगे, proper nutrient and undergo moulting. और जब इनको ज़्यादातर न्यूट्रिएंट मिलेगा तो ये मोल्टिंग और मेटामॉर्फोसिस में चले जाएंगे। अब मोल्टिंग आपको नहीं समझ में आ रहा है कि क्या होता है और मेटामॉर्फोसिस, तो आपको हम बताना चाहेंगे बेटा, मोल्टिंग का मतलब ये होता है जैसे कि आप लोगों ने आर्थ्रोपोड जब जान लिया कि ये आर्थ्रोपोड है तो आर्थ्रोपोड के सभी एनिमल में मोल्टिंग का केस आता है। उसमें क्या होता है कि ये लार्वा जो होते हैं अपने ऊपर एक खोल रखते हैं, उस खोल को हटाते हैं। जैसे सर्प को आप देखे हो, वो केचुर अपने ऊपर से एक लेयर हटाता है, उसको बोलते हैं केचुर। उसको हटाता है, वो एक स्केल होता है उनका, जो प्रोटीन का, क्रिएटिन प्रोटीन का होता है, उस स्केल को हटाता है और वो फिर न्यू स्टेज में चला जाता है। वैसे ही जैसे आप मक्खी को और बटरफ्लाई को देखते हैं और कैटरपिलर को देखते हैं, और आपने देखा होगा लैक लैक इंसेक्ट को देखा होगा, तो ये सब क्या करते हैं कि अपने ऊपर के खोल को हटा के नए स्टेज में जाते हैं, वही केस कहलाता है मेटामार मोल्टिंग। लेकिन उसके बाद एक केस और पढ़ना होता है बेटा, मेटामार्फोसिस। ये मेटामार्फोसिस जो होता है इसमें दो स्टेज आते हैं। यहाँ पे एक होता है रिट्रोग्रेसिव, एक होता है रिट्रोग्रेसिव, एक होता है प्रोग्रेसिव। प्रोग्रेसिव तो एक रिट्रोग्रेसिव की बात अगर हम करें तो रिट्रोग्रेसिव में क्या होता है, रिटार्डेशन, यानी कुछ चीजें क्या होती हैं, रिटायर हो जाती हैं, रिटायर हो जाती हैं, यानी कुछ उसमें पुराने सुराने रहे होंगे जो यूजफुल नहीं है, वो इनके पार्ट क्या होते हैं, वहां से बिखर जाते हैं। जैसे ये कोई लार्वा हो गया, इसमें कुछ ऐसे ऐसे बना हुआ है तो ये यहाँ से टूट के निकल जाएगा, लेकिन कुछ नए पीसेज ऐसे ऐसे ग्रोथ कर जाएंगे जैसे इनको चलने फिरने या डोलने या कोई इंसेक्ट है तो उड़ने, इसमें फ़ायदा हो तो कुछ नए चीज़ें बन जाती हैं जिसको बोलते हैं प्रोग्रेसिव, और वहाँ पे जो ख़राब नॉन यूजुअल चीज़ें हैं वो हट जाती हैं जिसको बोलते हैं क्या, उसको बोलते हैं रिट्रोग्रेसिव। तो रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस में दो स्टेज हमने पढ़ा, एक होता है रिट्रोग्रेसिव, एक होता है प्रोग्रेसिव। रिट्रोग्रेसिव में कुछ चीज़ों का झड़ जाना, प्रोग्रेसिव में कुछ चीज़ों का बन जाना। देन हम बात करेंगे आगे बेटा, during the process of metamorphosis prawn required fresh water. अब यहाँ पे ध्यान देना कि यहाँ पे जब मेटामॉर्फोसिस कंप्लीट होता है तो प्राण को क्या रिक्वायर होती है, क्योंकि भाई ये फ्रेश वाटर प्राण हमने लाया है ना, तो इनको ज़रूरत तो होगी फ्रेश वाटर की, तो इनको फ्रेश वाटर की ज़रूरत होती है। In fresh water prawn complete metamorphosis and change into young prawn. अब जब इनको हम फ्रेश वाटर में ले जाते हैं तो ये पूरा इनका मेटामॉर्फोसिस हो जाता है, जिससे चेंज होके लार्वा से एकदम एडल्ट में आ जाते हैं, I mean young प्राण में आने लगते हैं धीरे धीरे। यंग प्राण का मतलब बच्चा होता है, बच्चा प्राण, उसके बाद धीरे धीरे एडल्ट हो जाते हैं। तो चलते हैं हम आगे बेटा, आगे जो हमारी हेडिंग है culture of marine water prawn. भाई हमने फ्रेश वाटर प्राण को पालना सीख लिया, कैसे पालते हैं, क्या क्या करते हैं, एक बार रिपीट करके जरूर देख लीजिएगा। फिर culture of, culture of marine water prawn, <clears throat> यहाँ पे ये बातें देखिएगा बेटा, the culture of marine water prawn most important are complicated because marine water prawn present in ocean and sea. <clears throat> ये कॉम्प्लिकेटेड होने का मतलब है कि फ्रेश वाटर तो जनरली कहीं भी आप पाते हैं और वहाँ पे पालन पोषण आप देख सकते हैं इनका, लेकिन अगर हम लोग यूपी के हैं या फिर आसपास के एरिया के बिहार के हैं या यूपी में कोई इधर हो गया दिल्ली साइड के किनारे अयोध्या अयोध्या का हो गया, तो इन लोगों के लिए क्या होगा कि अब ये समुंदर के किनारे थोड़ी ना जाएँगे देखने, इनको तो, इनके लिए तो फ्रेश वाटर ही ज़्यादा वो होगा कि फ्रेश वाटर का काम किया जाए। लेकिन मराइन वाटर के लिए अगर इनको जानकारी लेनी है तो ये है कि अब समुद्र के पास वाली चीज़ों को देखना होगा। जैसे ओशियन एंड सी में ये मछलियाँ पाई जाएँगी, सॉरी मछलियाँ का मतलब आर्थ्रोपोड है, प्राण को मछली ही बोलते हैं, झींगा मछली, तो वैसे ही भी निकल जाता है। तो ये ध्यान दीजिएगा, इस प्राण को हमको पाने के लिए या culture करने के लिए हमको ओशियन और सी के पास ही होना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे ये मिलते हैं। तो आपने ये देख लिया कि ये मैराइन वाटर जो प्राण है मोस्टली इंपॉर्टेंट एंड कॉम्प्लिकेटेड। ये कॉम्प्लिकेटेड क्यों होता है? क्योंकि ये मैराइन वाटर के होते हैं और ये प्रेजेंट होते हैं कहाँ? ओशियन और सी में। Therefore its collection is very complicated, जिसकी वजह से इसका कलेक्शन ही कॉम्प्लिकेटेड होता है कि अब हम समुंदर से वहाँ से लाएं तब हम अपने यहाँ बनारस में फिर या तो भदोही जाएं, इलाहाबाद जाएं या गाजियाबाद जाएं, नोएडा जाएं, दिल्ली जाएं, तो इन सब किनारे की तरफ हम लेके चले जाएं तो हमको समुद्री एरिया से लेके इधर की तरफ ले जाने में बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी ना। For culture of marine water prawn following steps are involve. जैसे हमने फ्रेश वाटर में देखा सेम एज।
ध्यान दीजिएगा, सेम एज मराइन वाटर में भी स्टेप्स हैं बेटा। तो यहाँ पे पहला स्टेप्स हमको मिलेगा collection of marine water prawn. वहाँ फ्रेश वाटर प्रान हमको कलेक्शन में लेना था, यहाँ मराइन वाटर प्रान को कलेक्शन में लेना है। बहुत इजी है और हमने इजी वे में पढ़ाया भी है नोट्स में। फिर है वही दूसरी स्टेप है मेटिंग एंड फर्टिलाइजेशन, सेम वही चीज़ सेम रिपीट करिएगा आप लोग, लेकिन जहाँ पे हम लोग वहाँ पानी की मात्रा बढ़ा रहे थे, फ्रेश मराइन वाटर की ज़्यादा कर रहे थे और फ्रेश वाटर की कम कर रहे थे, यहाँ पे एकदम नेचुरली हमको लेके ही चलना है वैसे ही मराइन वाटर में। यहाँ रिक्वायरमेंट नहीं होगी ज़्यादा, क्योंकि जब हम ट्रांसफ़र करते हैं फ्रेश वाटर के प्राण को फ्रेश वाटर में ही ट्रांसफ़र करते हैं, लेकिन यहाँ मराइन वाटर प्राण को मराइन वाटर में ट्रांसफ़र करना होता है, बस यही अंतर है। Then आता है हैचिंग ऑफ एग, तीसरी पॉइंट है हैचिंग ऑफ एग। इसके बाद moulting and metamorphosis, same case जो हमने अभी पढ़ा था, सेम फिश culture जो होता है अभी हमने पढ़ा, वही चीज़ यहाँ पे इन्वॉल्व है बेटा। तो इसमें कुछ भी आप लोगों को एक्स्ट्रा नहीं देखना था। चलिए हम आगे चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है हमारी। अब ये हमने culture कर लिया तो स्पॉइलेज ऑफ प्राण, यानी अब इनकी चीज़ों को कैसे निकालें, पकड़ने के बाद क्या-क्या किया जाता है, इससे जो वेस्टेज होते हैं, जो अच्छी चीज़ें होती हैं, उनके लिए अब हम क्या करेंगे। आफ्टर फिशिंग, यानी इनको पकड़ने के बाद prawn are subjected to spoilage if proper protective measure are not taken. There are mainly two types of spoilage, यानी यहाँ पे हमको बहुत अच्छे से ध्यान से करना होगा। क्या करेंगे कि स्पॉइलेज के दो मेथड्स हैं, क्या क्या हैं। One, one is the chemical spoilage, यहाँ एक केमिकल स्पॉइलेज है in which the tissue contents, यानी जो इसके अंदर के टिश्यूज होते हैं उनकी बात हो रही है, of the body like, uh, free amino acid are leaked out. यहाँ से क्या होता है कि लीक्ड होता है एमिनो एसिड, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, resulting in loss of taste, जिसकी वजह से जब हम इनको ला के रख देंगे टिश्यू खराब होगा तो उसमें एमिनो एसिड सिक्रीट होगा, जिससे इसका टेस्ट क्या होगा, खराब हो जाएगा। Nutritive value and the weight, और जिसकी वजह से इनकी न्यूट्रिटिव वैल्यू और वेट दोनों ही क्या होगा, लॉस करेगा। फिर है अदर टाइप ऑफ स्पॉइलेज, जो हम अदर टाइप ऑफ स्पॉइलेज देखेंगे, यानी खराब कैसे हो रहा है, बिगड़ कैसे रहा है। अ, जो यहाँ पे है ये है कि स्पॉइलेज बैक्टीरिया, बैक्टीरियल कंटामिनेटी, अ, कंटामिनेशन, यानी कि जब हम इसको रख देंगे तो यहाँ क्या होगा कि बैक्टीरियल कंटामिनेशन जो है in which free fatty acid are released, bacteria पहली बात इसमें ग्रोथ करने लगेंगे, फिर इसमें से फ्री फैटी एसिड रिलीज होने लगेगा फ्रॉम द मसल्स, इनके मसल से, by enzymatic hydrolysis. Enzymatic hydrolysis की क्रिया क्या है कि एंजाइम का रिएक्शन इनके अंदर चालू होगा और इनके अंदर से जो जल का वो है वो खराब होने शुरू हो जाएँगे। जितने भी इनके टिश्यू, अ, कैसे हैं, अ, वेट कर सकते हो, गीले टाइप के हैं वो खराब होने लगेंगे। Of triglyceride and phospholipids essential contents constituents of lipid which later undergo, later undergo, ध्यान दीजिएगा, oxo oxidation producing carbonyl and thereby affecting the quality of prawn by introducing rancidity. Clear शब्दों में आप ये समझ लो कि यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ बैक्टीरियल ग्रोथ होने लगते हैं इसके बॉडी पे और कुछ केमिकल का सिक्रीशन हो जाता है जिससे इनकी बॉडी क्या होती है, सड़न में आ जाती है और गंध सा आने लगता है और इसकी क्वालिटी क्या होती है, खराब होने लगती है। बस इतना याद रखिए। The spoilage start in the boat where prawn are stored. ये सड़न गलन या खराब होने की अवस्था कहाँ से शुरू हो जाती है, बोट में ही शुरू हो जाएगी अगर अच्छे से इसको केप्ट नहीं किया गया। Prawn are stored for the for six hour without ice, बिना बर्फ के अगर हम इसको छह घंटे तक रख रहे हैं, because prawn determinate, because, ये क्या है, six hours without ice because prawn ये डिटरिएशन डिटर्मिनेट ही रहेगा। More than fishes up to four hours, यानी ज़्यादातर फिशेस चार घंटे से ज़्यादा तक हम रख सकते हैं। एट 28 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी इतने टेम्परेचर पे हम रख सकते हैं प्राण को। Keep up their original quality. 28 degree Celsius temperature पे अगर हम प्राण को रख रहे हैं कुछ देर तक तो इसको हम इसके ओरिजिनल क्वालिटी में पा सकते हैं। लेकिन जब उससे ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ाएँगे और सिक्स आवर के ऊपर छः, चार से छः घंटे आप कह सकते हैं, चार से छः घंटे के ऊपर अगर हम इनको रख देंगे बिना बर्फ़ के तो इनके अंदर ऑलरेडी बदबू सी आ जाएगी और ये सड़न गलन स्टार्ट हो जाएगा। बट आफ्टर that डिटोरियोरेशन, ये ध्यान दीजिएगा, डिटोरियोरेशन वहाँ भी है, डिटोरियोरेशन is rapid, यानी बड़ी तेजी से इनके खराब होने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है rapid. And in eight hour there eight hours they may become unfit for eating, और ये खराब हो जाएँगे और ये खाने योग्य नहीं रह जाएँगे। So just after fishing prawn should be processed for preservation. मिला जुला के ये बात आप लोग जान लीजिए कि प्राण की जो स्पॉइलेज होती है, यानी सड़ने गलने या खराब होने की अवस्था, आप एवरेज मान के चलिए कि 26 डिग्री जो सेल्सियस टेम्परेचर होता है उस पर अगर हम इनको रख रहे हैं तो ये कुछ पल के लिए अच्छे से रहेंगे, लेकिन दो से चार घंटे छः घंटे बाद ये अब क्या होंगे कि अपनी जो ओरिजिनल क्वालिटी है उसको खोने लगेंगे और इनमें सड़न आ जाएगी। सड़न आने से ये खराब हो जाएँगे।
और अगर हमको इन्हें रखना है ज़्यादा देर के लिए तो उसके लिए हमें क्या करना होगा कि इनको अच्छे से एक टेम्परेचर दें, जिस टेम्परेचर को हम मेंटेन कर सकें तो हम प्रिजर्व करके इसको आसानी से रख सकते हैं, जहां स्पॉइलेज से इसे बचाया जा सकता है। अब हम बात करेंगे प्रिजर्वेशन ऑफ प्रॉन। जो प्रिजर्वेशन है यानी इसको अच्छे से रखना और इसमें से जो चीज़ें हैं वो निकाल के सप्लाई के लिए तैयार करना। लेकिन प्रिजर्वेशन में बहुत सी चीज़ें ध्यान देनी होती हैं, जैसे कि एक बच्चा बाहर से बगीचे में से खेल के आया तो उसको आप सीधे अपने घर में एंट्री नहीं दे देते हैं, क्योंकि वो खेल के आया तो उसके ऊपर डस्ट पार्टिकल और बहुत सी चीज़ें पॉल्यूटेंट भी लगे हुए होते हैं। एज लाइक जैसे आप कोरोना के टाइम में बाहर से आते थे तो अपने आप को तुरंत क्या करते थे, स्प्रे कराते थे, किससे, सैनिटाइजर से। सेम एज प्रिजर्वेशन का भी प्रोसेस है, क्योंकि ये पानी में से हमने निकाला है, इसको हम स्टोर करने जा रहे हैं, तो हमको पहले क्या करना होगा कि यहाँ पे इसके अंदर जो गंदगी है वो हटानी होगी। इसके लिए प्रिजर्वेशन ऑफ प्रॉन पढ़ना है। The prawn is highly nutritive insect, ये इंसेक्ट है, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि आर्थ्रोपोड्स के आते हैं, बट ध्यान दीजिएगा, but causes high grade of, high grade of decomposition और स्पॉइलेज, स्पॉइलेज, ये ध्यान दीजिएगा। Therefore it preservative is necessary for transportation and marketing value. ये एक इंसेक्ट है और इनमें जो रेट होती है ख़राब होने की वो बहुत तेज होती है, बड़ी जल्दी ये ख़राब हो सकते हैं। इसलिए इनको प्रिजर्व करने से पहले इनके लिए एक अच्छी टेम्परेचर और सब कुछ मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। और इसको सावधानी से अगर प्रिजर्व नहीं किया गया तो ये ख़राब हो जाएगा और पूरी वैल्यू आपकी जो मार्केट की वैल्यू है इस प्रॉन की ये ख़त्म हो जाएगी। Therefore following method are used for prawn preservation, यानी इसको सुरक्षित रखने के लिए जैसे हम फ्रिज में क्या करते हैं, कोल्ड ड्रिंक प्रिजर्व करके रख देते हैं, बाद में पियेंगे। भाई बाहर रख दोगे तो पी पाओगे, हाँ, गर्म हो जाएगा ना। वैसे ही यहाँ पे हमको प्रिजर्व करने के लिए कुछ चीज़ें लगानी होती है, सावधानियाँ देखनी होती है। पहले पे है पीलिंग, फिर है कुकिंग पीलिंग, फिर है पीलिंग कुकिंग। अब ये क्या चीज़ें हैं, अब आप जरा ध्यान दीजिए। पीलिंग क्या है, the fresh water, the fresh water prawn are headed, peeled and washed with fresh water and then placed in tray of refrigerator with ice water. The fresh water are prawn are headed peeled. यहाँ पे जो इनकी हेड वाली पोर्शन है उसको हम क्या करते हैं, हटा देते हैं, और जो इसके बाकी जो पोर्शन है उनको हम क्या करेंगे, हटा देंगे तोड़ फोड़ के।
और क्या करेंगे, इसको धुलेंगे अच्छे से फ्रेश वाटर से। फिर इसको हम क्या करेंगे, एक ट्रे में लेंगे, जो रेफ्रिजरेटर ट्रे है उसमें ले जाके बर्फ़ के साथ एक जगह रख देंगे। फिर दूसरी स्टेप क्या है, cooking peeling. Firstly the fresh water prawn cooked in three to five percent, यानी हंड्रेड परसेंट नहीं, इसको हम पकाएंगे ज़रूर, बॉयल करेंगे, लेकिन three to five percent boiling about five minute, पाँच मिनट के लिए इसको हम क्या करेंगे, बॉयल करेंगे। ध्यान दीजिएगा ज़्यादा देर तक बॉयल भी नहीं कर देना है, नहीं पता लगेगा कि अब ये पक के तैयार हो जाएगा। इसलिए इसको पाँच मिनट तक हम क्या करेंगे, बॉयल करेंगे। I mean three to five percent ये बॉयल हो जाना चाहिए। एंड then peeled, then इसकी सफाई शुरू कर देंगे। And finally transferred in freezing tray with ice water, फिर इसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे जो आइस वाटर, आइसी वाटर है उसमें, उस ट्रे में हम इसको ट्रांसफ़र करके फ्रिज के अंदर डाल देंगे। फिर एक पीलिंग कुकिंग, पहले था कुकिंग पीलिंग, यानी एक तो है पीलिंग कि हम इसको डायरेक्टली छील छाल के, यानी इसके जो बॉडी पार्ट्स हैं हटा के आसानी से उसको फ्रिज में रख दें। दूसरा क्या है कि कुकिंग पीलिंग, पहले इसको बॉयल करें, उसके बाद इसके ऊपर के जो इस वेस्टेज हैं वो हटा के तब फ्रिज में रखें। तीसरे पे आता है पीलिंग कुकिंग। पीलिंग कुकिंग में क्या है कि पहले इसके पार्ट्स जो हैं, वेस्टेज जो हैं, in this method firstly prawn peeled wastage, यानी इसके ऊपर जितने भी, सॉरी वास्ट है, इसके ऊपर जितने भी वेस्टेज हैं उसको हटा के इसको धुल देंगे with fresh water, then boiled. अब इसके बाद बॉयल्ड करेंगे it seven percent for three to two to three minute, दो से तीन मिनट के लिए इसको हम इस स्थिति में बॉयल करेंगे। And then placed in refrigerator with freezed or cooling, यानी अब इसको हम क्या करेंगे, फॉर फ्रीज करने के लिए या कूल करने के लिए। लेकिन ये ध्यान दीजिएगा, पीलिंग में हमने क्या किया कि पहले इसके ऊपर यहाँ ये पूरा स्टेप हम एक मिनट में आपको लोगों को समझा देना चाहते हैं। यहाँ पे प्रिजर्वेशन करने के लिए हमको इसको पील्ड करना होगा। अब पीलिंग का मतलब होता है इसके ऊपर से जितने वेस्टेज हैं वो हटा देंगे। पहला आपने पीलिंग समझ लिया कि इसके ऊपर से वेस्टेज हटा के इसको वॉश कर देंगे। तो पह, इसमें दूसरे पे आता है कुकिंग पीलिंग। पहले जब इसके ऊपर पूरा लेयर ऑलरेडी है तो इसको जब हम बॉयल करेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए पाँच मिनट यहाँ टाइम देते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, इसके ऊपर के जितने वेस्टेज हैं वो हटाएंगे। I mean इसके जो लेग्स है, अपेंडेजेस हैं, कैरापेस है, हेड वाला पार्ट है, जो वेस्टेज है उसको हटा देंगे। लेकिन दूसरे स्टेप में हम क्या करेंगे, पीलिंग कुकिंग, पहले इसके ऊपर से जितने भी वेस्टेज हैं वो पहले हटा देंगे, उसके बाद बॉयल कर लेंगे। जब इसके ऊपर का कवर हटा देंगे तब अगर हम इसको पाँच से दस मिनट बॉयल कर दें तो ये ऑलरेडी पिघल जाएगा, तो इतना हमको नहीं करना है, इसलिए इसको दो से तीन मिनट ही बॉयल इस स्थिति में करना है। तो ये रही मेरा प्रिजर्वेशन का स्टेप बेटा।
इसके बाद हमने ये दिखा दिया कि ये इसका डायग्राम है। डायग्राम आप अच्छे से देख सकते हैं। यही ऊपर की जो लेयर्स होती हैं क्रेटिन की, इसी को खोल को हटा के तब इसके जो मसल्स होते हैं उसको ही प्रिजर्व करके रखा जाता है। वेस्टेज हटा देंगे, ये जो साइड साइड में ये सारी चीज़ें दिख रही हैं, जो एंटीनी है, ये ये सारी चीज़ें को, इन सभी चीज़ों को तोड़ फोड़ के हटा देंगे, ये कैरापेस ऊपर से हटा देंगे, फिर मसल्स को हम रख लेते हैं। तो यही पीलिंग का स्टेप्स है। चलते हैं आगे वाले पॉइंट पे। आगे है बेटा types of prawn fishery. Types of prawn fishery में आप लोग देखोगे कि जो प्रॉन की fishery होती है ये कितने प्रकार की है। According to the quality, topography यानी जो टोपोग्राफिकल रीजन है, धरती पे कहाँ पाए जाते हैं, एंड नेचर ऑफ वाटर यानी पानी के जो नेचर होते हैं, समुद्री है कि फ्रेश वाटर है। Prawn fishery में भी सिचुएटेड अंडर फोर हेडिंग्स, ये चार हेडिंग के अंतर्गत आता है। हमने यहाँ पे तीन ही दिया है, चौथा आप लोगों को हम दे देंगे टेलीग्राम पे, आप लोग ले लीजिएगा आके। एक है सैलो वाटर प्रॉन fishery यानी छिछले जल, यानी ये कहाँ पे मिलेगा, जैसे हम लोगों के खेत वेत वाले एरिया में या नॉर्मल जो फील्ड वाली एरिया है वहाँ पे ये देखने को मिल जाएगा। Estuaries, back water, saline lake prawn fisheries यानी कि वो वाटर जहाँ पे झील झरने हों वहाँ पे। फ्रेश वाटर प्रॉन fishery यानी जो नदी, तालाब, पोखर इन सब की एरिया है वहाँ पे ये होता है फ्रेश वाटर प्रॉन fishery. तो ये पॉइंट आप लोग निकाल लीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा। फोर हेडिंग दिया है, अगर आप यहाँ पे तीन देख रहे हैं तो तीन भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चौथा अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम Edu Boosters नाम से है, उस पर जुड़िए और चौथा हेडिंग हम वहाँ प्रोवाइड कर देंगे। और ये रहा पूरा किसका, aquaculture का पूरा मैटर हमने एक ही वीडियो में कंप्लीट कर दिया बेटा। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। और प्लीज़ चैनल को जितना शेयर कर सकते हैं शेयर करिए, और हम कंटिन्यू वीडियो देते रहेंगे। और कुछ टॉपिक छूटे हुए हैं थर्ड ईयर के, वो तो दे ही रहे हैं। फर्स्ट ईयर को आप प्लीज़ चैनल ये शेयर करिए जिससे हमारा ग्रोथ हो सके। Thank you for watching my video, और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।